नियुक्ति की मांग को लेकर डीएड अभ्यर्थी पिछले आठ दिनों से धरने पर बैठे हैं और अनिश्चितकालीन धरना दे रहे हैं। आज jal satyagraha करने पहुंचे। ये इसलिए पहुंचे हैं क्योंकि सरकार इनकी बातें नहीं सुन रही है। लगातार प्रदर्शन, नारेबाजी के बीच अभी तक प्रशासन और शासन तक के इनकी बातें नहीं पहुंची है, इसलिए तालाब के किनारे धरने पर बैठे jal satyagraha कर, कर रहे हैं। हम इनसे सीधा सवाल करेंगे कि आखिर इनका मुद्दा क्या है और सरकार क्यों नहीं मान रही है आपकी बातें। आठ दिन से धरने पर बैठे हैं, क्यों सुनवाई नहीं हो रही है? क्या प्रशासन आप तक नहीं पहुंचा है?
सर, एक बार भी प्रशासन हमारे पास नहीं आया है, कोई आश्वासन हमको नहीं दिया है। दस दिन से हम वहाँ पे भटक रहे हैं, माँ है, बहू है, बेटी है, सब वहाँ पे इतने दिन से पड़े हुए हैं। एक बार भी सरकार का कोई भी व्यक्ति और प्रतिनिधि हमारे पास आके कोई भी आश्वासन, कोई भी बात हमसे नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के ऑर्डर के आने के बाद उनको हमको यहाँ पे आने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए थी, लेकिन सरकार चाहती है कि हम ऐसे धरने पे बैठे और प्रताड़ित होते रहे। प्रताड़ित करने के लिए आज हमको यहाँ बैठाई है और हमारी नियुक्तियाँ रोक के रखी है।
जी बिल्कुल, कब तक चलेगा इस तरीके से प्रदर्शन?
सर अब हम लोग जब तक हमको नियुक्ति नहीं मिलेगी तब तक चलेगा सर, पर हम लोग अब थक गए हैं सर। अब हम लोग को निवेदन है कि हम लोग को ज़्यादा प्रताड़ित ना करें सर। हम लोग मर जाएंगे सर, हम लोग कहाँ जाएंगे? सब गरीब घर से बिलोंग करते हैं सर, किसी के पास ऐसे धन संपत्ति नहीं है जो यहाँ रुक कर कर सके आंदोलन।
जी, लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, आप भी प्रदर्शन के लिए पहुंचे हुए हैं, क्या मांगे थोड़ा बता दीजिए और क्यों नहीं हो पा रहा है हाई कोर्ट से, क्योंकि आदेश भी आ गया, सुप्रीम कोर्ट ने भी आपके लिए फैसला दे दिया।
ये तो सरकार ही जाने सर कि क्यों नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हम लोग उसके हकदार हैं, फिर भी हमारा हक नहीं मिल रहा है। ये तो इसी तरह हुआ ना कि एक थाली में हम लोग के लिए खाना है, लेकिन वो परोसा गया हाई कोर्ट के अनुसार और सुप्रीम कोर्ट के अनुसार, लेकिन सरकार हमें खाने ही नहीं दे रही है, और निवाला हमारे गले में ही नहीं देने दे रही है।
जी, आगे अब क्या रणनीति रहेगी, क्योंकि सरकार तो सुन नहीं रही है जैसा कि आप लोग का कहना है।
सर मैं यही पूछना चाहता हूं कि सरकार में, सरकार के पास इतनी कौन सी बाधा है जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद भी उसको रोक करके रखी है? क्या सरकार अपने आप को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी मान रही है? क्या मैं पूछना चाहूँगा, संविधान में कोई ऐसी संस्था है क्या जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवहेलना कर सके? तो फिर क्यों हमारे साथ सौतेलापन व्यवहार कर रही है?
मांगे हैं जल्द नियुक्ति हो।
बिल्कुल, हम लोग यहाँ से तभी हटेंगे जब नियुक्ति, ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा जो यहाँ आ करके यहाँ खुशी खुशी बैठा होगा। सभी चाहते होंगे कि ये दशहरा और जो नवरात्रि का पर्व अपने घर में मनाए। नवरात्रि जो है नारी शक्ति का एक प्रतीक होता है, लेकिन आज ये नारी शक्ति यहाँ आ करके इस प्रकार से धरने पर बैठी है।
चलिए, जल्द से जल्द सरकार आपकी मांगे पूरी करे, यही मांगे हैं।
हमारी निवेदन हाथ जोड़ करके निवेदन है कि।
तो ये सैकड़ों अभ्यर्थियों को आपने सुना किस तरीके से निवेदन कर रहे हैं सरकार से कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के अनुमति के बाद भी जो उनकी मांगे पूरी नहीं हो रही है। इनकी सिर्फ यही मांगे कि नियुक्ति की जाए इनकी डीएड अभ्यर्थियों की, जो तीन हजार पदों पर बीएड अभ्यर्थियों की नियुक्ति कर दी गई है। कैमरामैन मनीष गीते के साथ आकाश शुक्ला, News18 Raipur, chhattisgarh.